Hello guys, welcome back to another video. आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाले है, क्योंकि आज हम करने वाले हैं गोप्रो कैमरा और डीएसएलआर का कंपैरिजन और टेस्ट। क्योंकि गाइज एज ए व्लॉगर या फिर यूट्यूबर अगर आप इन दोनों कैमरा लेने की सोच रहे हैं कि इन दोनों में से कौन सा ले, तो इससे इस वीडियो से आपको काफ़ी आइडिया हो जाएगा कि आपके लिए कौन सा कैमरा बेस्ट है। तो करते हैं इस वीडियो को फटाफट शुरू और देखते हैं दोनों में से कौन सा कैमरा आपके लिए बढ़िया रहता है, दोनों के क्या क्या यूसेज है, कब आपको कौन सा कैमरा खरीदना चाहिए इन दोनों में से। जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy. तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि दोनों में फ़र्क क्या है। मैं आपको बहुत ही आसान भाषा में समझाता हूँ। तो ये जो गोप्रो कैमरा है ये काफ़ी छोटा होता है साइज़ में, बट इसकी जो पावर होती है शूट करने की काफ़ी ज़्यादा होती है। आप मानेंगे नहीं कि ये जो कैमरा है ये फुल एचडी में शूट करता है, जो कि है सेवेंटी डी मेरे पास, और ये करता है फोर के में। बट बात आती है कि जब हमारे पास फोर के वीडियो मिल रही है इसमें, तो हम फिर भी डीएसएलआर क्यों खरीदते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले इसका यूज़ बताता हूँ कि ये किस काम आता है। तो गाइस ये जो कैमरा है ये काफ़ी छोटा है, इसका स्पेशल यूज़ बना होता है जहाँ पर आप डीएसएलआर से शूट नहीं कर सकते। मान लीजिए आपको कुछ ऐसी जगह शॉट लेना है, कुछ ऐसी जगह पर काम करना है जहाँ पर डीएसएलआर को माउंट करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। मान लीजिए मैंने कैमरा माउंट कर रखा है यहाँ पर, अगर मैं चाहता हूँ कि मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से वीडियो बनाऊँ तो इस डीएसएलआर से काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी मेरे को वो पॉइंट ऑफ व्यू दिखाने के लिए। तो उस पर्पज़ में मेरे को क्या है, इस कैमरे को यूज़ करना पड़ेगा। तभी इस कैमरा को कहते हैं एक्शन कैमरा। मान लीजिए मैं कोई भी एक्शन कर रहा हूँ, मैं मान लीजिए स्केट बोर्डिंग कर रहा हूँ या फिर मैं कोई भी स्टंट परफॉर्म कर रहा हूँ, तो मेरा जो प्रोस्पेक्टिव दिखाना चाहता हूँ मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, वो मैं इस कैमरा से दिखा पाऊंगा, डीएसएलआर से नहीं दिखा पाऊंगा। तो दोनों के अपने अपने अलग यूसेज होते हैं एज ए वीडियो के पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आप वीडियो शूट करते हैं। अब फिल्म मेकिंग में मान लीजिए आप कोई शॉट लेना चाह रहे हैं और आप चाहते हैं शॉट गाड़ी के नीचे से जाए, तो उस चीज़ में गाइज इससे बेटर परफॉर्म ये कर पाएगा, ये काफ़ी ज़्यादा आसानी से आप शूट कर सकते हैं इस कैमरा से। इसके अलावा गाइज अगर आप व्लॉगिंग करते हैं तो व्लॉगिंग में भी ये कैमरा काफ़ी लाइट वेट होता है, ईजिली आप जो है शूट कर सकते हैं। इस कैमरा की डिसएडवांटेज ये होती है कि आपके पास लेंसेज के ऑप्शन ज़्यादा नहीं होते, बट डीएसएलआर में गाइज आपको लेंसेज की वैरायटी काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है। तो गाइज एग्जांपल के लिए मैं अभी आपको गोप्रो यूज़ करके दिखा दूँ, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये कैमरा पॉइंट ऑफ व्यू कैसे शूट करता है। तो मैंने रिकॉर्डिंग कर दी है यहाँ से ऑन, और मान लीजिए मैं कोई भी चीज़ दिखाना चाहता हूँ तो मैं ईजिली इस कैमरे से रिकॉर्ड कर सकता हूँ। अब अगर मुझे ये चीज़ डीएसएलआर से रिकॉर्ड करनी पड़ती तो मुझे इसके लिए अनदर पर्सन चाहिए होता, मतलब एक और पर्सन चाहिए होता जो मेरे को स्पेशल शूट करे। बट इस केस में क्या है गाइस कि मैं इजीली जो भी आ, काम करूंगा अपने डीएसएलआर में, कुछ भी मैं हैंड्स ऑन करना चाहता हूँ तो मैं इजीली जो है अपने गोप्रो से डायरेक्ट दिखा सकता हूँ। तो सबसे बड़ा बेनिफिट होता है गोप्रो का ये कि आप पॉइंट ऑफ व्यू जो है दिखा सकते हैं। और ये काफ़ी कॉम्पैक्ट होता है, लाइट वेट होता है, आप इजीली इसे कहीं भी ले जाके शूट कर सकते हैं। तो गोप्रो का मेनली यूज़ होता है स्पेशल यूसेज में, मतलब आप इससे सारा काम नहीं कर सकते। जब आपको लगता है आपको पॉइंट ऑफ व्यू शूट लेना है या फिर ऐसी जगह पे शूट करना जहां डीएसएलआर को ले जाना पॉसिबल नहीं है, बहुत ही छोटी जगह है, वहां पर आप गोप्रो को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि बहुत ही सुपर व्यू हो, बहुत ही वाइड एंगल हो, एक्सट्रीम वाइड हो, उस तरह के केसेस में आप जो है गोप्रो को यूज़ कर सकते हैं। और गाइस जहाँ पर लाइटिंग काफ़ी लो है, मान लीजिए आप रात को शूट कर रहे हैं, तो उस तरह के केसेस में गोप्रो बिल्कुल कामयाब नहीं है। लो लाइट में गाइस इसमें आईएसओ जो है काफ़ी हद तक बूस्ट कर सकते हैं, पर इतना नहीं कर सकते कि आप बहुत ही लो लाइट में काम कर सकें। तो इसमें लिमिटेशंस आपको काफ़ी मिलती है। बट हाँ, जब बात आती है पॉइंट ऑफ व्यू की, जब बात आती है कि जहाँ पर डीएसएलआर यूज़ नहीं कर सकते, उस तरह के यूसेज में आप गोप्रो को इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको थोड़े टेस्ट और करके दिखाता हूँ जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि इसे कैसे यूज़ करते हैं, किस तरह से मैं इसे अपने शूट्स में यूज़ करता हूँ। एग्जाम्पल के लिए गाइस मान लीजिए मुझे कोई शॉट लेना जिसमें मैं अपनी पॉकेट से जो है कुछ निकालने का पॉइंट ऑफ व्यू दिखाना चाहता हूँ, तो मैं इजीली गोप्रो में ये काम कर सकता हूँ। मान लीजिए मैंने रिकॉर्डिंग ऑन करी, अब रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद गाइस जैसे ही मैं यहाँ पे जो है कैमरा डाल रहा हूँ, यहाँ पे डालने के बाद मैं इस तरह से शॉट निकाल सकता हूँ। मतलब कोई भी ऐसी जगह हो जहाँ पे काफ़ी बारीकी हो, काफ़ी कम जगह हो, वहाँ पर आप इसे जो है शूट कर सकते हैं। मान लीजिए मैं इसे लेग पर लगाना चाहता हूँ, मैं लगा सकता हूँ ईजिली। मैं कहीं भी लगाना चाहता हूँ, किसी भी जगह पे कोई भी पॉइंट ऑफ व्यू दिखाना चाहता हूँ, दिखा सकता हूँ। मैं गाड़ी के बाहर लगाना चाहता हूँ, गाड़ी के बोनट पर लगाना चाहता हूँ, तो बहुत सारी ऐसी एक्सेसरीज आती हैं, मैं इसे कहीं भी अटैच कर सकता हूँ। तो इस कैमरे का फायदा यही होता है, ये एक्शन में काफ़ी ज़्यादा काम आता है। अब बात करते हैं गाइस डीएसएलआर की। तो डीएसएलआर का मैं सबसे पहले वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बताता हूँ क्या यूसेज है, क्या फ़र्क है गोप्रो से। देखिए गाइस, गोप्रो काफ़ी छोटा कैमरा है, उसका सेंसर साइज भी छोटा होता है, जिससे वो वीडियो क्वालिटी में कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ कर जाता है। बट जब बात आती है वीडियो क्वालिटी की और डीएसएलआर से शूट करने की, तो डीएसएलआर से जब गाइस आप वीडियो शूट करेंगे तो आपको क्वालिटी काफ़ी बेटर मिलने वाली है गोप्रो के कंपैरिजन में। हो सकता है आपको लगे कि उसमें तो 4K, इसमें फुल एचडी है, बट गाइस जो क्वालिटी है, वो जो एचडीआर रेंज है, जो ओवरऑल सारी चीज़ें हैं, शार्पनेस है, वो ज़्यादा बेटर होती है इसके अंदर। इसके अलावा गाइज अगर आप लेंसेज को चेंज करना चाहते हैं, अगर आप वाइड एंगल लगाना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा जूम करना चाहते हैं, तो वो आप इसमें कर सकते हैं, उसमें पॉसिबल नहीं है। उसमें आप जूम नहीं कर सकते क्योंकि लिमिटेड लेंसेज आपको मिलते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि आपको टेन एक्स जूम करना है, उसके लिए आपको जो है डीएसएलआर की नीड पड़ेगी। तो डीएसएलआर के गाइज ये बेनिफिट तो होते ही हैं। इसके अलावा गाइज अगर आप प्रोफेशनल प्रोजेक्ट्स लेते हैं, मान लीजिए आप प्रोफेशनल वीडियो शूटिंग के प्रोजेक्ट लेना चाहते हैं, तो पहले आपको डीएसएलआर लेना पड़ेगा, डीएसएलआर कंसिडर किया जाएगा, क्योंकि इसी से ही आप सारे प्रोफेशनल प्रोजेक्ट कर पाएंगे ऑलमोस्ट वीडियो शूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब बात करते हैं गाइस डीएसएलआर को फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो गाइस फोटोग्राफी के लिए आप इसमें फ्लैश लाइट अटैच कर सकते हैं, वो गोप्रो में नहीं कर सकते आप। आप चाहते हैं कि एक एक जो है क्लैरिटी बहुत ज़्यादा अच्छी हो, पिक्सल्स काफ़ी अच्छे हो, और आप जब डिटेल्स में काम करना चाहते हैं तो आप DSLR से शूट कर सकते हैं। गोप्रो में आप सिर्फ और सिर्फ वाइड ले सकते हैं, नैरो एंगल ले सकते हैं, इससे ज़्यादा आप उस पर फोटोज़ नहीं ले सकते, मतलब लिमिटेशंस काफ़ी ज़्यादा है। तो आप इस चीज़ को समझें कि गोप्रो सिर्फ स्पेशल पर्पज़ के लिए बना है, आप उसको हर जगह यूज़ नहीं कर सकते, बट DSLR को आप मोस्टली हर जगह यूज़ कर सकते हैं। अब करते हैं कुछ DSLR और गोप्रो के टेस्ट, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह की जो है क्वालिटी हमें देखने को मिलती है दोनों कैमरास से। तो गाइज एग्जांपल के लिए मैंने दोनों कैमरास को एक ही पोजीशन पे रखा है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि जब मैं शॉट लेना शुरू करूंगा तो इसमें क्या प्रोस्पेक्टिव आ रहा है, इसमें क्या आ रहा है, इसमें क्या बेनिफिट मेरे को मिल रहा है। तो मैं करता हूँ दोनों की रिकॉर्डिंग ऑन और देखते हैं कैसी आती है वीडियो क्वालिटी। तो दोनों में मैंने ऑन कर दिया, अब करते हैं थोड़ा सा वॉक और देखते हैं किस तरह का शॉट आ रहा है। तो दोनों में गाइस जो प्रोस्पेक्टिव है वो काफ़ी अलग हमें देखने को मिल रहा है, ऊपर वाइड है, नीचे थोड़ा सा कम वाइड है। अब बात करते हैं, अगर मैं रुक के शॉट लेता हूँ, मान लीजिए मुझे कोई चीज़ मिल गई है या मुझे कोई चीज़ ऐसी दिख गई है जो मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है और मैं उसे जूम करना चाहता हूँ, तो मैं उसे ईजिली DSLR में जूम कर सकता हूँ। बट ये चीज़ जो है गाइज इसमें नहीं हो सकती। तो यहाँ हमें जो है लिमिटेशंस देखने को मिलते हैं अगर हम गोप्रो को यूज़ कर रहे हैं तो। अब गाइज करते हैं इसका फोटो टेस्ट। तो मैं दोनों कैमरा से सेम चीज़ की फोटो ले रहा हूँ, मतलब सेम ही जो है मेरा सब्जेक्ट रहेगा, बट मैं आपको ये दिखाऊंगा कि फोटो में DSLR कैसा परफॉर्म करता है और इसमें कैसा करता है। तो मैं अभी लेता हूँ सबसे पहले DSLR में फोटो। तो मैंने DSLR से फोटो लेनी कर दी है शुरू, और अब मैं लेता हूँ अपने गोप्रो में फ़ोटो। तो गोप्रो में आ रही है कुछ इस तरह की फ़ोटो। तो दोनों में जो है गाइज हमने फ़ोटो ले लिया, बट DSLR में बेनिफिट जैसे कि मैंने आपको बताया जूम का है, तो मैं जूम करके इजीली जो है फोटो ले सकता हूँ। अब एक बात गाइज DSLR की बेस्ट क्या लगती है मुझे जब हम वीडियो या फिर फोटो शूट करते हैं, कि हम बैकग्राउंड ब्लर जो है DSLR में कर सकते हैं, गोप्रो में नहीं कर सकते। तो ये जो बेनिफिट्स हैं वो DSLR के काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो कंक्लूजन यही है, अगर आपने गाइज DSLR या फिर गोप्रो में से कैमरा लेना तो पहले आप जो है DSLR लें। DSLR से आपकी काफ़ी समस्या हल हो जाएगी, काफ़ी आप अच्छा शूट कर पाएंगे, चाहे बात हो फोटोज़ की, वीडियोज़ की। इसके बाद गाइज अगर आपको लगता है कि आप पॉइंट ऑफ व्यू शूट करना चाहते हैं, आप अकेले शूट करना चाहते हैं, मान लीजिए आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिखाना है या फिर आप बहुत ज़्यादा घूमने जाते हैं, उस तरह के केस में गाइज आप गोप्रो को कंसिडर कर सकते हैं लेने के लिए।
DSLR में गाइज आपको और भी काफ़ी तरह के बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आप व्यू फाइंडर से शूट कर सकते हैं, आप एक्सटर्नल माइक्रोफोन लगा सकते हैं, आप एडिशनल काफ़ी सारे ऐसे इक्विपमेंट्स हैं जो लगा सकते हैं, कलर सेटिंग्स ज़्यादा कर सकते हैं। तो बहुत सारी ऐसी सेटिंग्स होती है, यूज़र इंटरफेस होता है जो आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। तो DSLR में काफ़ी चीज़ें, कंट्रोल्स वगैरह सब काफ़ी ज़्यादा होता है गोप्रो के कंपैरिजन में।
और भी गाइस काफ़ी डिटेल में चीज़ें होती है, जैसे स्टेबलाइजेशन या फिर इसके जो अलग फीचर्स होते हैं गोप्रो के। बट जो मेन फ़र्क होता है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दोनों में एक मेन की डिफरेंस क्या होता है, क्या यूसेज है इसकी, क्या यूसेज है इसकी। तो ठीक है गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।